खाना खाने से वायू जादा बनती है, दर्दें जादा करता है शरीर, हो सकता है किसी को खाना खाने से कच्छा रस आगे चला जाता है नसों में, जिससे की गठिया की शुरुवात जिसको कहते हैं, वो हो जाती है, एडियों में दर्द, आदियों में दर्ड कई कारणों से हो सकता है, आज इसका मैं सटीक समाधान दोगा लेकिन पहले जानना जरूरी है क्या कारण है एडियों के दर्ड के होने का पहला कारण है कि आपकी केल्शिय मौडी में कम हो गया है जिस वजा से हटियां बढ़ने लगी है उसमें पैर के नीचे एड़ी में भी छोटी तीखी तीखी भड़ी बढ़ने लगती है उसको स्पर बोल देते है यह तब बढ़ती है जब आपकी बढ़ना हड़ी का रहो भी केल्शियम कम हम में जी हां जब केल्शियम कम होता है तो इस तरह से abnormal जगा से जहां पर नहीं बढ़ी चाहिए वहां से ऐसे बढ़ने लगती है खड़े होने पर उस पर प्रेशर पड़ता है बहुत तेज दर्द होती है जादा तर इस थीज का जो समधान है वो मैं hydrotherapy बताता हूँ hydrotherapy गरम और ठंडे पानी का सेख होता है जो मैंने पहले भी एक बार वीडियो पे बता दिया है एक बार नए दर्शकों के लिए थोड़ा सा मैं संशेप में बता देता हूँ एक बाल्टी में बहुत तेज गरम पानी कर लिजए एक बाल्टी में पानी लेकर के आदी बाल्टी बरके उसमें थोड़ी बरफ डाल लीजिए ताकि वो पूरा ठंडा हो जाए आप क्या करना है एक डेड़ मिनट गरम बाल्टी में पैर डाले जल न जाए बस इतना ध्यान रखें इतना ही गरम हो और जब कम होने लगे गरम तो अगरम कंदाँ कीक डेम्रव से गरम करना होता तो देड़ मिनट आपने गरम बाल्टी में पैर डाले तो यह खिर करते रहना है एंसे तीन चार रिपिटिशन करने और असज़सित करना अगर अगर छरड़ी है तो गरम पर ख़टम करते घर्मी तो थंडे करते तो आई गू बाच टब में बैठके यूसी किसी वाशोम में जाके आपकर सकते हो यह बहुत ही कारगर है और निरापच्धक है इसके बाद आता है स्वै का दर्द होना। रुटियकेसिट बढने से प्रण इसवागों दाल आता है जब कोई मां की डाल ज्यादा खाता है बृटिन के चीजें जिस से यूरिक असे बढ़ने के चांसेज रहते हैं, खट्टा जादा खाता है, असेडिक चीजें जादा खाता है, ब्लड थिक हो गया, जादा जो है, लोग खड़े रहते हैं, उनका भी एडियों में दब शुरू हो जाता है, जो बिल्कुल नहीं चलत आर दिन में जो आप लियते हैं वो छिलके वाली डाले लें हलकी मुन्ठी अरहर की जादसे जादा मन गरें तो मसुर आधी कभी कबार और या फिर सावमबर आधी बना करके इससे जादा भारी दालें, चने काले चने का सेवन का भी कभार कर सकते हैं, अलका कर दें अपने शरीर को पनीर बंद कर दें, और साथ ही साथ उस जो ब्यूरिक इसड बढ़ गया है, उसको कम करने के लिए आप लौकी का रस, चार चमच उसमें अलो बेरा का जूस डाल लीज अधर कंदुकस करके निकाल सकें तो, इसमें थोड़ा सा आप चाहें, तो अधरक का रस डाल सकते हैं एक चमच, गरम पानी डालके कब इसे आप सुबह खाली पेट पीजाएं, बाडी डीटॉक्स होगी, आपको थोड़ दिन में ही बहुत लाइट लगने लगेगा, अधर मैंने इसलिए डलवाया कि अगर कहीं बलड में थिकनेस हो, बलड में कॉलेशोल हो जादा, बलड की फैट्स को भी पिगलाएगा, बाडी के अंदर कहीं पे कुछ ज्यादा आम, जिसको आप कह सकते हैं, कच्छा रस चला गया है अंदर नसों में, उसको भी डीटॉक्स कर बाराइगा, अदरक के इलावा लैसुन का भी सेवन कच्छे लैसुन का सेवन भहुत अच्छा है, डर्दों में, एडियों की दर्दों में, मैं आपको बता दू, एक सबजी बनाई जाती है, जब कारण नहीं पता होता, दर्द कभी इदर हो अरी, कभी एडि में औरी, कभ लिकाउतार के इसको मत भूक्त जिसेए ठोडे चोटे टुकडे कर लीजिए या вмैश लेस्वा लेस्ण के बाद उत्ना ही अधरक ले लीजिए चिलकाउतार के और उतनी आप चाहें यदी तो टमाटर और उतनी ही मातरा में हल्डी जो प्याज प्रयोक करते हैं उनको कई बार हम सर्दी के दिनों में जब चाहें तो वह भी डलवा लेते हैं अथवा तो जरूरत नहीं है उसके तो यह तीन-चार चीजें जो हम ले ली हमने अधरक हल्डी कच्छी आप चाहें जब मर्जीस को तो यह तो आप चाहें जब मर्जीस को खाना खाने लगे हैं एक दो चमच साथ में ले ले दिन में एक बार जिसको खाना खाने से वायू ज़ादा बनती है दर्दें ज़ादा करता है शरीर हो सकता है किसी को खाना खाने से कच्छा रस आगे चला जाता है नसों में जिससे की गठिया की शुरुआत जिसको कहते है वो हो जाती, एडियों में दर्द, ये सब बंद कर देगा, थोड़े ही दिन में, पानी जादा पीए, थोड़ा पैरों में सरसों का तेल रात को लगा के, कांसे की कटोरी ले लें, और कटोरी की बैक साइड, पैरों फे इस तरह से रगणे, पकड़ करके, ताकि उससे जो थो फोड़ा लुबरिकेशन मिले, मसाज मिले, हलका पैन मैसूस हो, इतना जरूर कर लें, हरी घास पे चला करें, और हफते में एक दिन, कम से कम आदर डालेगी, डिनर नहीं करना, मैं आपकी शुरुवात करवा रहा हूं भी कम रोज ना सही, कम से कम हफते में एक रात डिनर बंद कर दो, खाली गरम पानी पीओ एक दो बार, बहुत मन करें, तो थोड़ा बहुत कोई सूप ले लिया, टमाटर का, या सबजी का, मूंग का पानी ले लिया, अगर बहुत गुजारा नहीं होता, रात को उठके कुछ खाने का मन करता है, ऐसी स्थिती में, बस, फिर आ वायू के बड़े अंदर शरीर के दर्द नहीं होता, शरीर में कहीं भी, कोई अब नॉर्मल्टी होती है, उसके इलावा छोड़ के बाकी चीज़ों को, कोई मेकैनिकल फॉल्ट आ जाए वो अलग बात है, या कोई टेकनिकल भी शरीर चलते-चलते कोई चीज रुक जाए, या देधी मी चले, तब वहाँ कोई गंदगी कठी हो रही, तब दर्द होता है, वायू बहुत बड़ी भूई का निभाता है, दर्द को बढ़ाने में, एग्रिवेट करने में, तो वायू को बैलस रखें, वात को बढ़ाने वाले चीज़ें, थोड़े समय के लिए अगर आपको चावल, आलू, मा, कड़ी, राजमा, और चने की दाल, और गोगनी, इस तरह से कच्चा सलाद, अगर कम करना फड़े, तो आप कर दीजिए, वस गाजर का सलाद लिया जा सकता है, वो आपको दर्दे नहीं करेगा, टमाटर कभी कभी कभार लिया जा सकता है, अद्र है, वो आपको कोई ऐसी समस्या नहीं, कोई और दिक्कत है, कोमेंट्स में भी जूर बताइए, मेरी शैद हो सकता है, अभी इस समय दिमाग से निकल गया हो, या उस पे भी ध्यान न गया हो, हो सकता है कि आपकी प्रॉब्लम अलग हो, तो ये भी ध्यान रखना है, मेरी वी उसके नुसार ही किसी चीज का अपयोग प्रियोग करें, आपने मुझे सुना उसके लिए दन्यवाद, फिर मिलूँगा एक नई वीडियो में, नई जानकारी के साथ, अपना ध्यान लखें, नमस्कारम, क्या कोई खाने की चीज ऐसी है, जो एक साल के बच्चे से लेकर के सौ साल के बुजर्ग विक्ति को दी जा सके, जी हाँ, मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ, आनंदम आयुरवेद के द्वारा बनी, यानि मेरे द्वारा बनाई गई, मल्टी ग्रिन खिचडी, इसमें जितने भी मिललट्स या आनाज है, वो एजड है, यानि एक सीजन बा पचने में, पेट में दर्द नहों, बच्चों को भी, और मूंग ताजी ली गई है इसमें, ता कि खून जादा बड़े, मूंग पुरानी नहीं होनी चाहिए, और बहुत सारी इसमें मसाले, खाड़े मसाले भी है, कभी आप सादा नमक डालके भी से बनाएंगे तो बहु झालके बनाएंगे इसमें मसाले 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 इसमें म